दीपक, पहले आपके पास आते हुए, नौ दिन हो गए, अभी तक उन मजदूरों को बाहर निकालने की कोशिश जो है वो असफल ही रही है। अभी ग्राउंड पर चल क्या रहा है, जल्दी से पहले अपडेट दे दीजिए।
जी शरीन, जो सवाल आपने पूछे वो लाजमी है पूछे जाने, लेकिन यहाँ पर भी जब हम सवाल पूछते हैं टनल के ठीक बाहर जो तमाम अधिकारी नेता यहाँ पर पहुँचते हैं उनके पास जवाब नहीं होता इस बात का कि कब बाहर निकाला जाएगा। हालांकि इसके अलावा कई सारी बातें बता के जाते हैं और यहाँ पर एक वी वी I P treatment भी उनको दिया जाता है। तमाम नेता अपने काफिले के साथ पहुँचते हैं, सारा काम रोक दिया जाता है, उनको अंदर ले जाया जाता है, दिखाया जाता है और उसके बाद ये काम शुरू होता है। तो फिलहाल स्थिति ये है टनल के भीतर कि अभी भी देखिए कि इंजीनियर्स, वर्कर्स, तमाम लोग काम पे लगे हुए हैं। ड्रिलिंग का काम वहां पर किया जाना है। हालांकि दो दिन से ड्रिलिंग का काम बंद है। इसके पीछे की वजह ये कि एक बड़ी चट्टान का हिस्सा बीच में आ गया था, उसे उसे तोड़ने की कोशिश की गई, जिसको तोड़ने के चलते जो मशीन का आगे का हिस्सा होता है वो टूट गया था। उसके बाद दूसरी मशीन वहां पर लगाई गई, उसके लिए प्लेटफॉर्म तैयार किया गया और अब वो प्लेटफॉर्म पूरी तरह से तैयार हो गया है, ऐसा अधिकारी बता रहे हैं। और आज रात से दोबारा ड्रिलिंग का काम शुरू हो जाएगा, यानी पच्चीस मीटर तक जो ड्रिलिंग हुई थी उसके आगे का काम शुरू होगा।
जी
उसके अलावा ऊपर की तरफ अगर आप देखें, टनल के ठीक ऊपर जहां पर लोग आपको नजर आएंगे वर्कर्स, वहां पर भी एक दूसरा रास्ता तैयार करने की कोशिश की जा रही है, वहां से ड्रिलिंग की जाएगी। कहा जा रहा है कि सौ से एक सौ बीस मीटर की ड्रिलिंग की जानी है, वर्टिकल ड्रिलिंग होनी है। बहुत मुश्किल काम है। पहले तो वहां तक के लिए बी आर ओ ने बड़ा रास्ता तैयार किया है, वहां गाड़ियां अब जाएंगी, मशीन बहुत हैवी मशीन है, उनको एक एक करके ले जाया जाएगा। उसके बाद वहां से ड्रिलिंग स्टार्ट होगी, जिसमें आप मान के चलिए हफ्ते भर का वक्त लग जाएगा।
जी
लेकिन इस हफ्ते भर के वक्त के बीच सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है शिरीन कि उन तक खाना, ऑक्सीजन और दवाइयां पहुंच रही हैं और एक और पाइप जो है डाला जा रहा है जिसकी मदद से खाना और भेजा जाएगा।
बिल्कुल,
तो तब तक उनको वहां पर सुरक्षित रखने के लिए ये कोशिश की जा रही है, लेकिन निकालने की कवायद अभी तक फेल रही है।
जाहिर है कवायद अब तक फेल रही है और इसीलिए सवाल पूछा जा रहा है कि आखिर ये देरी हो क्यों रही है और ये लापरवाही किस किस की जिम्मेदारी कौन लेगा। आप रहिए हमारे साथ, मैं अंकित आपके पास भी आऊंगी, लेकिन उत्तरकाशी के सिलक्यारा में टनल के अंदर से मजदूरों को बचाने के लिए भले ही तमाम तरह की कोशिशें की जा रही हों, लाख दावे किए जा रहे हों, लेकिन सवाल तब यहां खड़े हो जाते हैं जब नतीजा कुछ नहीं निकलता। कल रेस्क्यू साइट पर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी भी पहुंचे थे, जहां उन्होंने तमाम तरह की बातें की, लेकिन बातों से ही समस्या का समाधान नहीं निकलेगा।
ऑगर मशीन के बारे में अमेरिका में जो एक्सपर्ट है उनसे भी सलाह किया है, उनके भी टच में है और जो जो भी हमको इसमें मदद हो सकती है, आई I T के लोग होंगे, टेक्निकल लोग होंगे, एक्सपीरियंस लोग होंगे जिन्होंने टनल में काम किया, उनकी सबकी मदद लेकर जितने जितने ऑप्शन है उसके ऊपर हम काम कर रहे हैं। किसी भी स्थिति में चाहे जो कुछ भी हो, पर इनकी जान बचाना ये हमारी प्राथमिकता है। अगर जो मशीन लाई है अमेरिका वाली, जिसकी दो दूसरी स्पेयर में भी रखी हुई है, ये मशीन ही वहाँ पहुँच सकती है। मेरा विश्वास है कि ये ऑगर मशीन का जो मार्ग है ये जल्दी पहुँच सकता है, अगर भगवान की दुआएं अच्छी रहे, हमारे लिए अगर आशीर्वाद रहा तो अब ये सबसे जल्दी है वो जाएगा, पाइप पहुँचेगा और पाइप से सब लोग अंदर से बाहर निकल आएंगे।
तो ये तो नितिन गडकरी को आपने सुना। और देखिए, उत्तराखंड में टनल में पहले भी मजदूर फंसे थे। सात फरवरी दो हज़ार इक्कीस को भी ग्लेशियर टूटने के बाद चमोली तपोवन विष्णुगढ़ प्रोजेक्ट बुरी तरीके से तबाह हो गया था। एक सुरंग में फंसने के चलते कई लोगों की मौत हो गई थी। लेकिन सूबे के मुखिया अभी भी हादसों से सबक लेने की बात कहते नजर आ रहे हैं। सुन लीजिए जरा।
समीक्षा करेंगे, जितने भी इस प्रकार के काम हो रहे हैं सभी की समीक्षा करेंगे। और देखिए, जो हिमालयन जो हमारे राज्य हैं, इस प्रकार की जो अचानक परिस्थितियां पैदा हो जाती हैं एकदम से, कि उसमें थोड़ा सा अभी हम लोगों को अभी उस उतने आगे हम नहीं पहुंचे हैं। आगे से इस प्रकार की घटना से सबक लेते हुए हम उस पर भी विचार करेंगे।
तो देखिए, पहले कहा जा रहा था कि ढाई से कुछ घंटे लगेंगे, फिर कहा गया कि अभी दो ढाई दिन और लग सकते हैं, लेकिन नौ दिन बीत गए। नौ दिनों में अब तक एक सफलता इसमें नहीं मिली और ऐसे में कई सवाल। अंकित, आपके पास आते हुए, पुष्कर सिंह धामी कह रहे हैं कि सबक लेंगे। भाई, इतने बड़े प्रोजेक्ट जब प्लान किए जाते हैं तो क्या ये नहीं सोचा जाता कि जिन मजदूरों को आप चंद पैसे देकर वहां भेजते हैं काम करने के लिए, उनकी जान की जिम्मेदारी भी तो आपकी होनी चाहिए ना?
निश्चित तौर पर श्री, और इसी वजह से देखिए ABP news जो सवाल पूछ रहा है वो देश के आम जनता से ये पूछ रहा है कि अगर आप और जो खिलाड़ियों के लिए दुआ कर सकते हैं तो इन मजदूरों के लिए क्यों नहीं। लेकिन उससे बड़ा जो सवाल है वो राजनेताओं से है, वो प्रशासन से है, और उस उनके सामने जो है सवाल ये है कि ये कोई पहला हादसा नहीं, इससे पहले भी जब हादसे हुए थे उससे क्या सबक लिया गया। लेकिन मैं आपको एक तकनीकी दिक्कत भी बता रहा हूं जो इस वक्त जो सामने आ रही है, जहां पर जो ये पूरी खुदाई चल रही है, जो अभी आपको दीपक ने तस्वीरें दिखाई हैं, जो वर्टिकल ड्रिलिंग होनी है उसके सामने जो सबसे बड़ी चुनौती ये आ रही है, जो यू एस की मशीन है, ऑगर मशीन, उसका इस्तेमाल तो जरूर किया जाना है, लेकिन उसके लिए पहले एक समतल प्लेटफॉर्म बनाया जाना है। समतल प्लेटफॉर्म बनाना भी इतना आसान नहीं था, हालांकि वो काम काफी हद तक कंप्लीट हो गया है, लेकिन जैसे ही वो मशीन ड्रिलिंग करनी स्टार्ट कर रही है तो उसके सामने उसके नीचे इस तरीके से कुछ पत्थर आ रहे हैं। वो पत्थर जैसे ही जो है वो ड्रिलिंग किया जाता है वहां से ऐसी आवाजें आती हैं। डर इस बात का होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि अंदर और ज्यादा भरभरा करके वो पत्थर गिर जाए और टनल पूरी तरह से बंद हो जाए और जो मजदूर वहां पर फंसे हुए हैं उनकी जान को खतरा हो जाए। और इसी वजह से वहां पर जो हजारों टन मलबा है उसके बीच में से पाइप डाल करके एक रास्ता बनाना है। लेकिन आप ये सोचिए, जो मजदूर पिछले इकतालीस दिनों से उस टनल के अंदर मौजूद हैं, जिनको थोड़ा सा खाना मिल पाता है, चंद जितनी सांसें जरूरत है उतनी ही उनको हवा मुहैया कराई जा रही है, ऑक्सीजन मुहैया कराई जा रही है, वो सांसें ले सके। लेकिन आप खुद सोचिए, उस वक्त जो है एक आप एक अंदाजा ऐसा लगाइए, एक काली कोठरी है, काली कोठरी के अंदर इकतालीस लोग जिनको थोड़ा सा खाना, थोड़ा सा जो है हवा दे दी जाती है कि आप जिंदा रहिए, भगवान भरोसे हैं, हम दुआ कर रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं। लेकिन उनकी मनोस्थिति समझिए, बाहर से आवाजें उन तक जो पहुंचाई जाती हैं कि आप घबराइए नहीं, लेकिन क्या इतना आसान है ये सब? और वो भी तब जब हम ऐसा नहीं है कि एक दो दिन की बात कर रहे हैं, एक दो घंटों की बात कर रहे हैं, करीबन करीबन दो सौ सोलह घंटों की हम बात कर रहे हैं।
बिल्कुल
दो सौ सोलह घंटे, और ये अभी यहां खत्म होता नहीं दिख रहा है। दो सौ सोलह घंटे तो अभी जो बीत रहे हैं, लेकिन आने वाले पता नहीं अभी और कितने घंटे।
अब फिर वही कहूंगा कि हमने जब खिलाड़ियों के लिए विश्व
जाहिर है, क्योंकि अब तक तो सिर्फ और सिर्फ आश्वासन मिला है अंकित, आश्वासन के सिवा कोई कोई रिजल्ट अब तक हमारे सामने नहीं आया। भले ही उन तक हर मुमकिन जो उनकी जरूरी चीजें हैं वो उन तक पहुंचाई जा रही हों, लेकिन फिर भी इंतजार तो ये है कि वो आखिर सही सलामत हमारे सामने उस सुरंग से बाहर कब निकलेंगे।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।